तो बच्चों अब हम शुरू करते हैं हमारे पास में लास्ट GURUNEETi जो बॉटनी की तेरह नंबर है, तो लास्ट पार्ट है और इसके अंदर हमारे पास में हम बात करेंगे biodiversity and its conservation and environmental issues के बारे में। इकोलॉजी का चैप्टर है बेटा, इकोलॉजी को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, तो अपने पास में सेकंड पार्ट है ये इकोलॉजी का, इससे अच्छे खासे क्वेश्चन आते हैं। पहला क्वेश्चन है which of the following represent maximum number of species among global biodiversity। ठीक है, ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी में अपने पास में सबसे ज्यादा पार्टिसिपेट कौन करता है? वैसे तो 70% एनिमल है और उसमें भी 70% कौन है, इंसेक्ट है, लेकिन इंसेक्ट यहाँ पर ऑप्शन में नहीं है, तो हम अपने पास में सबसे ज्यादा पार्टिसिपेट करने वाले को छाटेंगे। तो इन सब में सबसे ज्यादा पार्टिसिपेट करता है फंजाई, जो इनमें लगभग 50% होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, तो आपको कह रहा है in India maximum biodiversity is seen at, India में सबसे ज्यादा बायोडाइवर्सिटी कहाँ होती है? तो आप लोगों को पता है कि इंडिया में तीन हॉट स्पॉट होते हैं, श्रीलंका, इंडो बर्मा, वेस्टर्न, अपने पास में क्या हो गए, ईस्टर्न घाट हो गए, और अपने सॉरी मतलब अपने पास में श्रीलंका हो गया, इंडो बर्मा हो गया और वेस्टर्न घाट हो गए, और वेस्टर्न घाट के साथ साथ एक कौन हो गया, हिमालय हो गया। तो अपने पास में ईस्टर्न हिमालय और वेस्टर्न घाट जो है वो बायोडाइवर्सिटी से रिच क्षेत्र होंगे। नेक्स्ट आपसे कहा गया है most animals are tree dwellers in a, सबसे ज्यादा ट्री डिवेलर्स कहाँ मिलते हैं? ट्री डिवेलर्स वो होते हैं जो परागण करने में सहायता करते हैं, वृक्षाश्रयी जंतु अपन इनको बोलते हैं, और ये वृक्षों पर रहते हैं। सबसे ज्यादा पेड़ जो हैं वो अपने पास में पाए जाते हैं ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में, तो सबसे ज्यादा पोलिनेशन भी होता है वहीं पर, और सबसे ज्यादा वृक्षाश्रयी भी वहीं पर पाए जाते हैं, तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट इसका आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following is a characteristic feature of cropland ecosystem. Cropland ecosystem जो होता है बेटा वो ह्यूमन मेड इकोसिस्टम होता है, और ह्यूमन मेड इकोसिस्टम के अंदर बायोडाइवर्सिटी बहुत कम होती है, तो लीएस्ट बायोडाइवर्सिटी अपने पास में पाई जाती है, क्योंकि आप एक स्पीसीज उगाते हो, ऐसा नहीं है कि अपने पास में स्पीसीज डाइवर्सिटी में आप घुस जाते हो, तो अपने पास में एक स्पीसीज उगाते हो, तो क्रॉपलैंड इकोसिस्टम में लीएस्ट जेनेटिक डाइवर्सिटी पाई जाती है। एब्सेंस ऑफ वीड तो हो नहीं सकता, इकोलॉजिकल सक्सेशन हो नहीं सकता, सक्सेशन नेचुरल और धीमा प्रोसेस है, और absence of soil and organism तो हो नहीं सकता, तो हमारे पास में फर्स्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है Alexander von Humboldt describe the for the first time, किसको डिस्क्राइब किया था? तो अलेक्जेंडर होल जो अपने पास में वॉन हैम्बोल्ट थे, इन्होंने स्पीसीज एरिया रिलेशन को डिस्क्राइब किया था। आप लोगों को पता है, इन्होंने बताया था कि स्पीसीज रिचनेस जो होती है वो एरिया की पावर जेड के समानुपाती होती है, और इसलिए अपन बोल सकते हैं कि स्पीसीज रिचनेस होती है वो सी ए की पावर जेड को रिप्रेजेंट करती है। तो इन्होंने स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप को डिस्क्राइब किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to Robert May the global species diversity is about. Robert May के अनुसार टोटल ग्लोबल स्पीसीज डाइवर्सिटी कितनी है? तो रॉबर्ट मे ने बताया था कि 70 लाख टाइप की स्पीसीज मानी जाती है कि अर्थ पर प्रेजेंट होंगी, जिसे 7 मिलियन कहते हैं। तो अपने पास में इनमें से डिस्कवर स्पीसीज है 1.5 मिलियन, तो लगभग 22% स्पीसीज की अभी डिस्कवरी हुई है, ज्यादा की नहीं हुई है। नेक्स्ट अपने पास में क्वेश्चन है, which of the following region of the globe exhibit highest species diversity. आपसे पूछा गया है हाईएस्ट स्पीसीज डाइवर्सिटी कहाँ होती है। तो हाईएस्ट स्पीसीज डाइवर्सिटी की बात करें तो हमारे पास में कौन हो जाएगा बेटा? अमेज़न रेन फॉरेस्ट, क्योंकि ये ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है और अपने पास में दुनिया की सबसे ज्यादा डाइवर्सिटी रखने वाला फॉरेस्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में, a species facing extremely high risk to extinction in the immediate future future is called. मतलब जो अपने पास में खत्म होने के कगार पर है स्पीसीज, तो एक्सट्रीमली अपने पास में क्या है, हाई रिस्क में है, तो इसको अपन क्या कहेंगे? क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज, क्योंकि आने वाले नेक्स्ट टाइम में ये क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, तो इसको कहा जाएगा critically endangered species. Next question है, the organisation which published red list of species is. Red list क्या होती है बेटा? एक बुक होती है जिसके अंदर उन स्पीसीज की जानकारी होती है जो संकटग्रस्त हैं या अपने पास में एंडेंजर्ड है या आने वाले टाइम पर अपने पास में क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, खत्म होने वाले है। तो उन स्पीसीज की लिस्ट को प्रोवाइड करवाने वाली जो संस्था होती है वो होती है International Union for Conservation of Nature and Natural Resource, जिसका नाम हो गया IUCN। ठीक है, अब नेक्स्ट है हमारे पास में, which of the following is most important causes of animal and plants being driven to extinction. मतलब कौन सा ऐसा मुख्य कारण है जिसके कारण से एक्सटिंक्शन हो रहा है। सबसे मुख्य कारण की बात कर रहे हैं तो बेटा सबसे मुख्य कारण है हैबिट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन। आप किसी भी फॉरेस्ट के बीच से अपने पास में निकाल देते हो, सड़कें निकाल देते हो, ट्रेन निकाल देते हो, तो वो फॉरेस्ट दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, इससे फ्रेगमेंटेशन हो जाता है और जंगली जंतुओं पर बहुत इफेक्ट पड़ता है। दूसरा आप की बात हम करें तो जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है उसका भी हैबिट लॉस किया जा रहा है। पहले कुछ सालों में अभी लगभग जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट 6% हिस्से पे थे वो 1% हिस्से पे बचे हैं, लगातार हैबिट लॉस हो रहा है। तो हैबिट लॉस और फ्रेगमेंटेशन, फ्रेगमेंटेशन जो है वो दो मेन रीजन है किसके लिए, डाइवर्सिटी को एक्सिबिट करने के लिए।
अब नेक्स्ट है अपने पास में रेड लिस्ट कंटेंट डेटा और इंफॉर्मेशन ऑफ। रेड लिस्ट में आप किसके डेटा रखते हो? तो रेड लिस्ट के लिए बात करें तो अभी आपको बताया था आईयूसीएन अपने पास में इसको प्रकाशित करती है और यहाँ पर उन स्पीसीज की जानकारी होती है जो एक्सटिंक्ट होने वाली होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is most important causes for animal and plants being driven to extinction. Same question repeat हो गया, तो हैबिटेट एंड फ्रेगमेंटेशन लॉस हमारे पास में क्या हो गया, मेन रीजन हो गया। नेक्स्ट है habit loss, fragmentation, over exploitation, alien species invasion, co extinction are causes for. ये सारे के सारे बायोडाइवर्सिटी लॉस के कॉजेज है, शुरुआत से भी पढ़ा रहे हैं। तो हमारे पास में ओवर एक्सप्लोइटेशन कैसे होता है? ओवर एक्सप्लोइटेशन से हम समुद्री काऊ की जो स्पीसीज है उनको खत्म कर दिए, क्योंकि ओवर एक्सप्लोइटेशन मनुष्य करता है तो मनुष्य चीजों का ज्यादा उपयोग में करने लग जाता है और इसको बोलते हैं ओवर एक्सप्लोइटेशन, जिससे स्पीसीज डाइवर्सिटी खत्म हो जाती है। एलियन स्पीसीज जाने अनजाने में लाई जाती है तो ये वहां पर रहने वाली स्थानिक स्पीसीज के लिए खतरा उत्पन्न करती है। और को एक्सटिंक्शन का मतलब है बेटा, अगर प्लांट पोलिनेटर खत्म हो गया तो प्लांट स्पीसीज का खत्म होना निश्चित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में which one of the following is not use ex situ plant conservation. देखो बेटा, कंजर्वेशन दो टाइप के होते हैं, in situ conservation, ex situ conservation. In situ conservation में आपको एक स्पीसीज को कंजर्व करना है तो वो स्पीसीज जिस एरिया में रह रही है उस पूरे एरिया को कंजर्व करेंगे तो क्या कहलाएगा, इन सिटू कंजर्वेशन। और अगर उस स्पीसीज को वहां से निकाल लिया जाएगा तो वो क्या कहलाएगा, एक्स सिटू कंजर्वेशन। तो हम पहली बात अपने पास में कह रहे हैं कि कौन प्रयुक्त नहीं होता है, तो स्थानांतरण जुदाई अपने पास में जो होती है शिफ्टिंग कल्टीवेशन, ये कोई भी अपने पास में कंजर्वेशन का तरीका ही नहीं है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है example of ex situ conservation, मतलब स्पीसीज को बाहर निकालना है वहां से, तो एक्स सिटू कंजर्वेशन का एग्जाम्पल जो है वो कौन होगा, तो सीड बैंक होंगे। तो सीड बैंक हमारे पास में वहां से क्या कर लिया जाता है, बाहर निकाल लिया जाता है ऑर्गेनिज्म को। तो सीड बैंक हमारे पास में किसके एग्जाम्पल आते हैं, एक्स सिटू कंजर्वेशन के एग्जाम्पल आते हैं। क्लियर होगी बेटा बात। नेक्स्ट अपने पास में क्वेश्चन है which of the following is not consider an ex situ strategy of plant conservation. कौन एक्स सिटू कंजर्वेशन में नहीं शामिल होता है? तो आप लोगों को पता है, फिर वही क्वेश्चन आ गया यहाँ पर अपने पास में क्या हो जाएगा, शिफ्टिंग कल्टीवेशन, तो आंसर फोर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है cryopreservation of gametes of threatened species in viable and fertile conditions can be referred to as.
क्रायोप्रिजर्वेशन में क्या होता है, हम minus one ninety six degree centigrade पर लिक्विड नाइट्रोजन में क्या करते हैं, चीजों को स्टोर करते हैं और इसको अपन क्या बोलते हैं, क्रायोप्रिजर्वेशन बोलते हैं। और क्रायोप्रिजर्वेशन में एक्स सिटू कंजर्वेशन होता है, तो advance ex situ conservation of biodiversity ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following both pairs have correct combination. आपको करेक्ट कॉम्बिनेशन छांटना है। तो इन सिटू में tissue culture and sacred groves, sacred groves जो होती है बेटा ये इन सिटू कंजर्वेशन में आती है, एक्स सिटू में नहीं आती है, तो आंसर ये गलत हो गया। यहाँ पर national park and botanical garden, national park in situ है, बॉटनिकल गार्डन एक्स सिटू है, तो ये सही हो गया। ये गलत हो गया क्योंकि अपने पास में क्रायोप्रिजर्वेशन एक्स सिटू कंजर्वेशन है और सीड बैंक भी क्या है, एक्स सिटू है, तो आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में, नॉर्मन मेयर द्वारा अब तक विश्व में कितने जैव विविधता वाले हॉट स्पॉट पहचाने गए हैं? हॉट स्पॉट वो क्षेत्र होते हैं जहां पर जैव विविधता बहुत अधिक होती है और अपने पास में पूरी दुनिया में शुरुआत में 25 हॉट स्पॉट थे, तो अगर टिल डेट में कितने हो गए, 34 हो गए। नेक्स्ट अगर बात करें तो pollen grain can be stored for several year in liquid nitrogen. तो लिक्विड नाइट्रोजन का जो टेम्परेचर होता है वो कितना होता है बेटा, minus one ninety six degree centigrade, जो आपको अभी बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, all of the following are include in ex situ conservation except, मतलब कौन एक्स सिटू कंजर्वेशन में नहीं आता है? तो एक्स सिटू कंजर्वेशन में स्कर्ट ग्रूज नहीं आती है। स्कर्ट ग्रूज पवित्र उपवन वो स्थान होते हैं जहां की लोकल लोगों द्वारा पूजा की जाती है और उनको कंजर्व किया जाता है, जैसे खासी हो गया, जयंतिया हो गया, जयंतिया हिल्स, अरावली हिल्स हो गया। तो ये हमारे पास में क्या है, स्कर्ट ग्रूज है जो इन सिटू कंजर्वेशन का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है, the earth summit held in Rio de Janeiro in 1992 was called. Rio de Janeiro में अपने पास में पृथ्वी सम्मेलन हुआ था 1992 में, जिसके अंदर वातावरण पर पड़ने वाले प्रभावों के बारे में अपने पास में, अ, काम किया गया था। उनको कहा गया था कि हम सीएफसी का इमिशन रोकेंगे, तो सीएफसी से रिलेटेड था, तो हमारे पास में आंसर हो जाएगा सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is not a method in situ conservation of biodiversity. Biodiversity का इन सिटू कंजर्वेशन का मेथड कौन नहीं है? तो बॉटेनिकल गार्डन होते हैं, ये आर्टिफिशियल बनाए जाते हैं बेटा, ये हमारे पास में एक्स सिटू कंजर्वेशन का एग्जाम्पल होते हैं, तो फर्स्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is the not a method of ex situ conservation, कि एक्स सिटू कंजर्वेशन का कौन एग्जाम्पल नहीं है? तो ex situ conservation national park ex situ conservation का एग्जाम्पल नहीं है, इन सिटू कंजर्वेशन का एग्जाम्पल है कौन, नेशनल पार्क। नेशनल पार्क किसी भी जगह पर बनाए जाते हैं, जैसे रणथंभौर नेशनल पार्क है, ये क्या है, इन सिटू कंजर्वेशन का हमारे पास में एग्जाम्पल है। तो नेशनल पार्क जो है वो किसके एग्जाम्पल है, इन सिटू कंजर्वेशन के एग्जाम्पल है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में आता है वो है in situ conservation refer to. In situ conservation किसको रेफर करता है? Conservation only high risk species. देखो अपने पास में इन सिटू का मतलब होता है कि एक स्पीसीज को कंजर्व करने के लिए उस इलाके के पूरे इकोसिस्टम को कंजर्व किया जाना, तो हमारे पास में क्या हो जाएगा? Protect and conservation of all ecosystem. Next question है which one is wrongly matched, कि गलत मैच कौन सा है? पहला है IUCN International Union for Conservation of Nature and Natural Resource, सही है। UNEP United National Environment Panel, तो अपने पास में ये हो गया। फिर अपने पास में IPCC Intergovernmental Panel to Climate Change, और एक अपने पास में है CITES, तो CITES के अपने पास में Convention on International Trade of Endangered Species. इनमें से अपने पास में आपसे पूछा है कि कौन सा करेक्ट मैच नहीं है, तो करेक्ट मैच कौन सा नहीं है? तो अपने पास में ये है यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम है, ये कोई पैनल नहीं है, तो आंसर ये अपने पास में रॉन्ग हो जाएगा सेकंड, तो बाकी सही है। नेक्स्ट आपसे क्या आ रहा है, the UN conference of Parties on climate change in the year 2011 was held in. पहले बेटा अपने पास में इस प्रकार के क्वेश्चन आते थे, आजकल नहीं आते हैं। ये साउथ अफ्रीका में की गई थी, यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस की जाती है अपने पास में, तो इसको अपन बोलते हैं कोप, सीओपी, ठीक है ना। तो कोप अपने पास में की जाती है। 2011 की कोप जो थी वो कहां पर की गई थी? साउथ अफ्रीका में। देखिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोचेल कार्सन की प्रसिद्ध बुक नीरव वसंत साइलेंट स्प्रिंग का संबंध है। साइलेंट स्प्रिंग जो बुक है वो अपने पास में रिचेल कार्सन द्वारा लिखी गई थी, और ये किससे रिलेटेड है इसके बारे में आपसे बात करें तो ये पेस्टिसाइड पॉल्यूशन से रिलेटेड है। 2015 में ऐसा क्वेश्चन आया था, ये आउट ऑफ क्वेश्चन है एनसीईआरटी से। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं वाटर पॉल्यूशन से। In a lake pollutant with pesticides the highest level of pesticides will in found in. सबसे ज्यादा लेवल के पेस्टिसाइड किसमें होंगे? तो बेटा सबसे पहली बात है कि बायोमैग्निफिकेशन शो होगा, और बायोमैग्निफिकेशन शो होगा तो पेस्टिसाइड्स का अमाउंट क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। तो जो वाटर बर्ड्स होंगी उसमें सबसे ज्यादा पेस्टिसाइड्स होंगे। डीडीटी वाला एग्जांपल आप यहां पर ले सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है high value of BOD biochemical oxygen demand indicate. BOD high है, इसका मतलब वाटर में ऑर्गेनिक मैटर का अमाउंट क्या है, ज्यादा है। तो ऑर्गेनिक मैटर का अमाउंट ज्यादा है, इसका मतलब वाटर कैसा है, पॉल्यूटेंट है, वाटर हाईली पॉल्यूटेंट हो जाएगा, आंसर थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है increase the concentration of the toxicant At successive trophic level is called. DDT का अमाउंट सक्सेसिव ट्रॉपिक लेवल पर बढ़ना बायोमैग्निफिकेशन कहलाता है, तो आंसर हो जाएगा थर्ड। नेक्स्ट है a river with an inflow domestic sewage rich in organic waste may be result. अगर आप किसी रिवर में जब नदी में कार्बनिक अपशिष्ट से भरपूर घरेलू वाहित मल को बहाकर गिरता है तो इसके क्या परिणाम होंगे, क्या परिणाम होंगे? तो अगर आप अपने पास में बी लाओगे जो वेस्ट होगा वो ऑर्गेनिक वेस्ट, तो डिजोल्व ऑक्सीजन क्या होगी बेटा, घटेगी, और बीओडी क्या होगी, बढ़ेगी। तो अपने पास में पहली बात है increase pollution in aquatic food web organism, दूसरा है an increase production of fish due to biodegradable nutrient, और death of fish due to lack of oxygen. तो हमारे पास में क्या हो जाएगा, डेथ ऑफ फिश भी हो जाएगा। क्या परिणाम होंगे, शैवाल पृष्ठपुटन के कारण नदी जल्दी ही सूख जाएगी। तो इसमें अपने पास में हमें परिमाण छांटने हैं, तो हम ये कहेंगे कि ऑक्सीजन लगातार कम होता जाएगा, क्योंकि बायोडिग्रेडेबल में लगातार अपने पास में ऑक्सीजन खींच लिया जाता है बैक्टीरिया द्वारा, और जो है डेथ ऑफ फिश हो जाएगी लगातार। फिर उसके बाद में क्या होगा, एल्गल ब्लूम होगा और एजिंग हो जाएगी। तो पहला रीजन यही आएगा, तो आंसर थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है a lake which is rich organic waste may result in, भाई अपने पास में लेक के अंदर ऑर्गेनिक वेस्ट की संख्या क्या है, ज्यादा है, तो आप उसमें क्या रिजल्ट निकालोगे। तो अभी वही बात हो गया कि लेक के अंदर ऑर्गेनिक वेस्ट ज्यादा है तो बीओडी क्या हो जाएगी, बहुत ज्यादा, और डिजोल्व ऑक्सीजन क्या हो जाएगी, बहुत कम, और डिजोल्व ऑक्सीजन कम होने से फिश की क्या हो जाएगी बेटा, डेथ हो जाएगी। तो mortality of fish due to the lack of oxygen. Next question है the highest DDT concentration in aquatic food chain shall occur in, तो सबसे ज्यादा अपने पास में किसके अंदर उपस्थित होगी, तो सबसे ज्यादा जो होगी वो अपने पास में बर्ड्स के अंदर होगी, टॉप कंज्यूमर में होगी। तो टॉप कंज्यूमर अपने पास में कौन है, सीगल, ठीक है ना, ये बर्ड्स होती हैं तो इनमें सबसे ज्यादा होगी। नेक्स्ट है अपने पास में the air prevent control the air prevention and control of pollution act come into the into force in, मतलब अपने पास में वायु प्रदूषण निरोध एवं नियंत्रण अधिनियम कब लागू हुआ, तो ये एनसीईआरटी का डेटा है बेटा, 1981 में ये लागू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में a location with higher growth of lichen on the tree indicated that, मतलब अपने पास में लाइकेन बहुत ज्यादा ग्रोथ करती है, प्रचुर मात्रा में ग्रोथ करती है, इसका मतलब वहां पर पोल्यूशन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है a scrubber in the exhibit to chemical industrial plant remove, ठीक है ना, कि भैया केमिकल इंडस्ट्री में स्क्रबर किसको रिमूव करता है, तो स्क्रबर जो होता है वो अपने पास में सल्फर डाइऑक्साइड जैसी गैसेज को क्या करता है, रिमूव करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Acid rain is caused by increase in the atmospheric concentration. SO2 और NO2 की कंसंट्रेशन इंक्रीज होती है तो H2SO4 बन जाता है और HNO3 बन जाता है, जिससे एसिडिक रेन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, joint forest management concept was introduced in India during JM JFM joint forest management के तहत ये फैसला किया गया कि स्थानीय लोग जो होंगे बेटा वो मिलकर के उस फॉरेस्ट की क्या करेंगे, रक्षा करेंगे। तो यहां पर 1980 में इंडिया में ये इंट्रोड्यूस करवा दिया गया था। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following statement is not valid for aerosol. Aerosol के लिए कौन सा वैलिड नहीं है, मान्य नहीं है। आप लोगों को पता है कि एरासोल जो होते हैं वो अपने पास में ऐसे पार्टिकल्स होते हैं जिसमें वाटर और एयर दोनों प्रेजेंट होते हैं। तो एरासोल में कहा गया है they alter rainfall and monsoon pattern, ये वर्षा और मानसून पद्धति को परिवर्तित करते हैं। ये कृषि उत्पादकों उत्पादकता में बढ़ोतरी करते हैं, कृषि पर नकारात्मक प्रभाव डालते हैं, मानव स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। इनमें से कौन सा जो है वो इसके लिए सही नहीं है? तो सबसे पहली बात है, जैसे ये रेनफॉल और मानसून के पैटर्न को तो जरूर प्रभावित करते हैं क्योंकि एयर और वाटर की ड्रॉप ही एरोसोल बनाती है, but they cause increase agriculture productivity. Productivity को इंक्रीज करने का इनका कोई संबंध नहीं होता है, तो सेकंड आंसर रॉन्ग हो जाएगा। नेक्स्ट है, due to increase airborne allergen and pollutants many peoples in urban areas urban areas suffering from respiratory disorder causing wheezing due to, किसकी वजह से? वायु द्वारा उत्पन्न एलर्जन प्रदूषक के कारण नगरीय स्थानों में काफी व्यक्ति श्वसनीय विकार जो घबराहट उत्पन्न करते हैं से पीड़ित होते हैं। क्यों पीड़ित होते हैं? क्योंकि अपने पास में ये जो पा, पार्टिकल्स होते हैं बेटा ये बॉडी के अंदर चले जाते हैं। तो 41 नंबर में अपने पास में पहला है रेशेदार ऊतकों का प्रोलिफरेशन तथा कूपिकाओं की भित्ति का क्षतिग्रस्त होना। नहीं, कूपिकाओं की भित्ति डैमेज नहीं होती है। Reduction in the secretion of surfactant pneumatocyte, नहीं, इसका कोई मतलब नहीं है। Being grow on mucus lining in nasal cavity, ये भी नहीं है। नेक्स्ट है अपने पास में इन्फ्लामेशन ऑफ ब्रोंकाई एंड अपने पास में ब्रोंकियल, जो पार्टिकल्स जाते हैं इसकी वजह से एलर्जी होती है और ब्रोंकाई में सूजन आ जाती है, इन्फ्लामेशन हो जाती है, उसकी वजह से ये ऑर्गेनिज्म को क्या कर रहे हैं, इफेक्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट है The device which can remove particulated matter present in the dust from a thermal power plant. Thermal power plant में कणिकीय पदार्थों को अलग करने के लिए हम ईएसपी को काम में लेते हैं। आप जानते हो ऐसी मशीन होती है जिसमें कोरोना डिस्चार्जिंग से इलेक्ट्रॉन निकलता है, डस्ट पार्टिकल इलेक्ट्रॉन को लेकर के नेगेटिव चार्ज हो जाता है, आगे पॉजिटिव चार्ज प्लेट लगी हुई होती है जो उन पार्टिकल्स को पकड़ लेती है। तो आंसर क्या हो जाएगा? सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, the entire fleet of bus in Delhi were converted to CNG from diesel. In reference to this, which one of the following statement is false? आपको गलत स्टेटमेंट छाटना है। The sum the same diesel engines is used in CNG bus making to cost of conservation is low. इस परिवर्तित मूल्य को कम करने के लिए उसी डीजल इंजन को सीएनजी बसों में उपयोग किया गया। दूसरा अपने पास में बात होती है कि अपने पास में ये चीपर, चीपर देन डीजल, डीजल से सस्ती होती है, तो ये बात सही है। इट कैन नॉट बी अपने पास में लाइक डीजल मिलावट नहीं की जा सकती है, ये भी सही है। और CNG burn more efficiently diesel, ये भी सही है। तो इंजन अपने पास में वो यूज नहीं किया गया था, इंजन चेंज किया गया था, तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया? फॉल्स हो गया। बाकी स्टेटमेंट क्या हो गए बेटा? सही हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में given below are two statement, दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, कौन सा सही है? In a scrubber the dust from the thermal plants is passed through electric wire. नहीं, स्क्रबर में इलेक्ट्रिक वायर का कोई लेना देना नहीं है, स्क्रबर में अपने पास में इलेक्ट्रिक वायर नहीं होते हैं, ईएसपी में होते हैं। Particulated matter less than 2.5 can be remove scrubber but can not remove by ESP, तो ये भी गलत हो गया क्योंकि वो ईएसपी द्वारा रिमूव होते हैं, स्क्रबर से नहीं होते हैं। तो हमारे पास में आंसर दोनों गलत हो जाएंगे, तो both statement are incorrect. Next question है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? What gas are produced in anaerobic sludge digester. Anaerobic sludge digester में बायोगैस प्रोड्यूस होती है, जिसमें अपने पास में क्या होती है? मैथेन होती है, हाइड्रोजन सल्फाइड होती है, एच टू एस होती है, सी ओ टू होती है। तो ये हमारे पास में बायोगैस प्रोड्यूस होती है। हाँ, तो अब अपने पास में बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसके बारे में अपन बात करते हैं। Which of these following method is most suitable for disposal of nuclear waste? Nuclear waste के लिए मोस्ट सुटेबल मेथड देखना है अपने पास में। तो न्यूक्लियर वेस्ट को आप क्या कर दो, रॉक के डीप रॉक के नीचे अपने पास में दबा दो, और जब उसको डीप रॉक के नीचे दबाया जाएगा तो ये हमारे पास में वहां पर क्या हो जाएगा, सुटेबल मेथड हो जाएगा। तो सुटेबल मेथड क्या है, डीप रॉक के नीचे अपने पास में दबाना। नेक्स्ट अपने पास में क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हो जाएगा सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, Kyoto protocol was insured at. Kyoto protocol Japan में हुआ, क्योटो नामक शहर पर हुआ, और अपने पास में ये क्या था, सीओपी थर्ड था, जो ओजोन को प्रोटेक्ट करने के लिए किया गया। तो आंसर जो है वो अपने पास में यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, आंसर जो यहाँ पर आएगा वो थर्ड आंसर हो जाएगा बेटा क्योटो प्रोटोकॉल का। तो आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, तो नेक्स्ट क्वेश्चन इसके बारे में अपने को बात करनी है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या है? 48 number, global warming can be controlled by. Global warming किससे नियंत्रित की जा सकती है? इंक्रीज डिफॉरेस्टेशन। अगर डिफॉरेस्टेशन करोगे तो अपने पास में ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी, तो कंट्रोल नहीं होगी, तो ये रॉन्ग हो गया। तो हमारे पास में ये क्या हो जाएगा? रॉन्ग हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास में ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन है हमारे पास में इंक्रीज डिफॉरेस्टेशन, पॉसिबल नहीं है, दोनों ही गलत हो गए। रिड्यूस डिफॉरेस्टेशन एंड कल्टीवेशन, अपने पास में डिफॉरेस्टेशन और कल्टीवेशन को क्या करना पड़ेगा? रिड्यूस करना पड़ेगा। तो ये हमारे पास में down use to fuel fossil fuel, fossil fuels को अपने पास में कम करना पड़ेगा, जिससे CO2 का इमिशन कम होगा और हमारे पास ग्लोबल वार्मिंग क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। तो आंसर जो है वो थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? फोर्थ नंबर, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो question number 49, the zone of atmosphere in which the ozone layer present. Ozone layer जो होती है वो अपने पास में कौन से जोन में प्रेजेंट होती है? तो हम कह सकते हैं कि ओजोन लेयर जो होती है वो कौन से जोन में होती है? स्ट्रेटोस्फीयर में होती है, जहां से अपने पास में वायुयान वगैरह उड़ते हैं, उस जो उससे ऊपर अपने पास में स्ट्रेटोस्फीयर समताप मंडल होता है, जिसमें अपने पास में ओजोन प्रेजेंट होती है। ओजोन अल्ट्रावायलेट किरणों से प्रोटेक्ट करती है, अल्ट्रावायलेट किरणों से हमारी रक्षा करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, तो अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है highest contribution by the green house gas to total global warming. सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन किसमें होता है? तो ग्रीन हाउस गैस में 60% कंट्रीब्यूशन तो किसका होता है? सीएफसी का होता है, 20% मैथेन का होता है, अपने पास में 14% किसका होता है? सीएफसी का, और 6% किसका होता है? N2O का। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में है 50 नंबर के बाद में 51 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है बेटा? क्वेश्चन कह रहा है which of the following is not one of the prime health risk associated with greater UV radiation through the atmosphere due to depletion of stratospheric ozone. समताप मंडल की ओजोन क्षय के कारण वायुमंडल में उच्चतर अल्ट्रावायलेट किरणों से संबंधित निम्नलिखित प्रमुख स्वास्थ्य जोखिम में से कौन सा एक नहीं है? लीवर कैंसर नहीं होता है बेटा, तो लीवर कैंसर जो होता है वो अपने पास में स्किन कैंसर सबसे ज्यादा होता है, प्रतिरक्षा का हाथ होता है, नेत्रों की क्षति होता है, तो लीवर कैंसर जैसे हमारे पास में कोई चीज विकसित नहीं होती है, तो इसका आंसर क्या चला जाएगा? Liver cancer. नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में जो है, इस क्वेश्चन में 52 number question, depletion of which gas in the atmosphere can lead to increase in Incidence of skin cancer, skin cancer को अपने पास में लीड करने का काम किसका होगा बेटा? तो स्किन कैंसर जो बढ़ेगा वो किसके कारण से बढ़ेगा? ओजोन के कारण से। ओजोन डिप्लेशन होगी तो अल्ट्रावायलेट रेज आएंगी, अल्ट्रावायलेट रेज आएंगी तो स्किन कैंसर वगैरह हमारे पास में बढ़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a secondary pollutant. आपसे पूछा है कि सेकेंडरी पोल्यूटेंट क्या है। सेकेंडरी पोल्यूटेंट वो होते हैं बेटा जो एटमॉस्फेयर में आकर के अपने पास में अपनी फॉर्म को चेंज कर लेते हैं, मतलब जिस फॉर्म में निकलते हैं उस फॉर्म में पोल्यूशन नहीं फैलाते, फॉर्म चेंज कर लेते हैं, वो क्या कहलाते हैं? सेकेंडरी पोल्यूटेंट कहलाते हैं। तो ओजोन जो होती है ये हमारे पास में क्या होती है? सेकेंडरी पोल्यूटेंट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है world ozone day. World ozone day कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड ओजोन डे अपने पास में ओजोन दिवस, जिसमें ओजोन के डिप्लेशन के लिए बात की जाती है कि ओजोन के डिप्लेशन को अपने को रोकना है, तो 16 सितंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में है 55 number, the in stratosphere which one of the following element act as catalysed in degradation of ozone and release in molecular oxygen. आप लोगों को पता है कि एट स्ट्रेटोस्फीयर में जो हमारे पास में क्लोरीन होता है, क्लोरीन ओजोन के डिप्लेशन को बढ़ावा देता है। एक क्लोरीन का मॉलिक्यूल लगभग एक लाख ओजोन के मॉलिक्यूल को ऑक्सीजन प्लस नवजात ऑक्सीजन में चेंज कर सकता है। ये एक फ्री रेडिकल रिएक्शन होती है जो एनसीईआरटी में बनाई हुई है, तो हमारे पास में थर्ड आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, match the items given column A with column B, ठीक है, और सेलेक्ट करेक्ट ऑप्शन। अब आपको क्या करना है, यूट्रोफिकेशन मतलब न्यूट्रिशन रिच, दूसरा है सेंटेरी अपने पास में लैंडफिल्स मतलब अपने पास में वेस्ट का disposal, snow blindness ultraviolet B के कारण होता है, और जूम कल्टीवेशन होता है, ये डिफॉरेस्टेशन का एक बहुत अच्छा तरीका होता है। तो हमारे पास में ये इस तरह से हम इसको मैच कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में 57, which one of the following protocol did aim for reduce emission of CFC into atmosphere, ठीक है ना। तो अपने पास में क्यों, अ, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो था वो अपने पास में ओजोन डिप्लेशन से रिलेटेड था। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में क्या किया गया था, सीएफसी का रिलीज रोकने की बात की गई थी। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 58, which of the following pair of gases mainly responsible for greenhouse effect. तो ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए मेनली रेस्पॉन्सिबल हमारे पास में कौन है, एक तो CO2 है जो 60% है, एक मैथेन है जो 20% है, एक हमारे पास में सीएफसी है और एक अपने पास में क्या है, N2O है। तो यहां पर कार्बन डाइऑक्साइड और मैथेन हो जाएगी, आंसर चला जाएगा 2। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में क्या कह रहा है? Montreal protocol was signed in 1987 for control of. Montreal protocol ozone के डिप्लेशन को बंद करने के लिए या अपने पास में सीएफसी के एजी, ए, मतलब एक्सिबिशन को रोकने के लिए किया गया था। तो ओजोन को क्षति पहुंचाने वाले पदार्थों का उत्सर्जन कम करना ओजोन डिप्लेशन का मुख्य उद्देश्य, इसका मतलब मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का उद्देश्य था, जो 1987 में लागू हुई और प्रभावी रूप से लागू 1989 में हुई। नेक्स्ट है snow blindness in Antarctic region is due to. Snow blindness आप लोगों को पता है बेटा, जब ओजोन डिप्लेशन होगा और अल्ट्रावायलेट बी रेडिएशन धरती पर आएंगी तो कॉर्निया जो होता है आंखों का, ये हमारे पास में अल्ट्रावायलेट बी को एब्जॉर्ब करता है और इसकी वजह से स्नो ब्लाइंडनेस हो जाता है। ठीक है, तो अपने पास में रेटिना की क्षति हो जाती है, किसकी वजह से? जो अल्ट्रावायलेट बी जो होता है इसकी वजह से, लगातार अल्ट्रावायलेट बी आने की वजह से अल्ट्रावायलेट बी अधिक मात्रा में आती है तो कॉर्निया उसको सबसे ज्यादा मात्रा में अवशोषित करता है और उससे अपने पास में क्या हो जाता है, कॉर्निया शोध, जिसको अपन क्या कहेंगे, स्नो ब्लाइंडनेस। स्नो ब्लाइंडनेस में रेटिना का कोई लेना देना नहीं है, कॉर्निया से रिलेटेड होती है, तो आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ हो जाएगा। इस प्रकार से आपके ये जो GURUNEETi है वो कंप्लीट होती है। NEET के लिए आपको Best ऑफ लक। तो अपने पास में NEET का एग्जाम बहुत अच्छे से करें।